हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन हैं जिसके अंदर टर्म्स एंड conditions का dialog ऐड रहता है। आपने आपने नोटिस किया होगा, फर्स्ट टाइम अगर आप ऐप को ओपन करेंगे तो वहाँ पे वो dialog शो करेगा, टर्म्स एंड conditions का dialog, और वहाँ पे आपको चेक बॉक्स में चेक करके अगर आप उसको एक्सेप्ट करते हैं या फिर अलाउ करते हैं या फिर एग्री इस तरह का कुछ करते हैं तो जो dialog है वो डिसमिस हो जाता है, चला जाता है। अगर आप दोबारा ऐप को ओपन करेंगे तो वो dialog शो नहीं होगा, ठीक है। ये एक बार शो होता है। अगर आप उसको एक्सेप्ट term and conditions को जो एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो वो dialog बार बार आपको दिखाया जाएगा, ठीक है। तो one time use dialog है, अगर आप एक्सेप्ट करते हैं तो नहीं दिखाएगा, अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो ये दिखाएगा। तो दोस्तों ये जो टर्म्स एंड conditions का जो dialog है, ये जो activity है, हम इस video में sketchware pro की मदद से हम बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको जानकारी चाहिए तो दोस्तों आप इस video को पूरा लास्ट तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, Aauraparti यूट्यूब चैनल में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो चलिए दोस्तों आज का इस video को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने sketchware pro को ओपन करके रखा है और यहाँ पे हम एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हैं term and conditions इस नाम से, हाँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जब भी हमारा ऐप पहली बार ओपन होगा फर्स्ट टाइम तो ये dialog हमें शो होना चाहिए। तो यहाँ पे हमें dialog ऐड करना पड़ेगा कंपोनेंट में। प्लस का आइकन का पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे dialog का जो ये रहा इसका पर क्लिक कीजिए dialog का ऊपर, और यहाँ पे आप दे दीजिए डी आई ए सॉरी, ठीक है, मैं ये नाम दे देता हूँ डी डब्ल्यू, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम इसे ऐड, ओ, मिस्टेक हो गया दोस्तों, हम दोबारा dialog को ऐड करेंगे, इसका ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम दे देंगे dialog, ठीक है। इस तरह से हम डी डब्ल्यू लिख के ऐड कर देंगे। तो ये हमने dialog को ऐड कर लिया है। इसका जो नाम है कंपोनेंट, हमने dialog कंपोनेंट को ऐड किया, उसका नाम हमने डी और डब्ल्यू रखा है, ठीक है। तो हम चलते हैं इवेंट में, नहीं हमें और एक कंपोनेंट ऐड करना पड़ेगा, तो हम प्लस का आइकन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे शेयर परफॉर्मेंस को हम ले लेते हैं, ठीक है, परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे हम इसको एस एस नाम से दे देते हैं, ठीक है। ये इस नाम से हमने कंपोनेंट का नाम और ये अंडर फाइल नेम हमने दे के ऐड कर दिया, ठीक है। ये हमने शेयर परफॉर्मेंस को ले लिया है दोस्तों। अब चलते हैं इवेंट में, हम जाएंगे ऑन क्रिएट में जाएंगे, क्योंकि जब भी हमारा एप्लीकेशन ओपन होगा तभी जाके हम तभी हमारा dialog ऑटोमेटिक दिखाया जाएगा। तो ऑन क्रिएट में ये ऑटोमेटिक होता है, तो आप यहाँ से यहाँ पर भी कर सकते हैं दोस्तों, या फिर आप यहाँ पे ऑन स्टार्ट पे भी कर सकते हैं। ये रहा ऑन स्टार्ट, यहाँ इसके अंदर भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं ऑन क्रिएट का ऊपर अंदर, और यहाँ पे हम dialog ऐड करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पे मैंने dialog को, video को मैंने पॉज कर दिया था, उसके बाद मैंने ये dialog को यहाँ पे सेट कर दिया है। आप यहाँ पे देख लीजिए। और इसका ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कंपोनेंट के अंदर आपको ये सारा का सारा जो ब्लॉक्स है आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैंने ड्रैग एंड यहाँ पे ड्रॉप करके मैंने ये जो Term and condition है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने लिखा है कुछ। ओके दोस्तों, एग्री, यहाँ पे कैंसिल है। तो यहाँ पे दोस्तों ये ऑन क्रिएट में है, तो मैं आपको ये रन करके दिखा देता हूँ आपको एक बार। इंस्टॉल और दोस्तों ओपन। तो यहाँ पे देखिए ओपन होते ही दोस्तों यहाँ पे ये जो है हमारा dialog Term and conditions का dialog है और यहाँ पे शो कर रहा है। आप इसको कैंसिल कर सकते हैं, एग्री कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर दोस्तों अगर इसे मैं बैक करता हूँ और दोबारा ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए ये dialog यहाँ पे आ जा रहा है, ठीक है दोस्तों। इसको मैं दोबारा एग्री किया और इसको मैंने बैक कर दिया, देखिए ये यहाँ पे ये आ रहा है, ठीक है। तो हमें ऐसा करना पड़ेगा, अगर हम इसको एग्री करते हैं तो ये दोबारा यहाँ पे शो ही ना हो, और यहाँ पे हम एक चेक बॉक्स को ऐड करेंगे अलाउ करने के लिए। तो उसके लिए आप ऑन क्रिएट का पर क्लिक कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने बना लिया है। यहाँ पे देखिए मैंने क्या क्या दिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए इफ़ अगर इक्वल है, ये जो इसमें हमने एस नाम से हमने ये लिया था, शेयर it performance को जो हमने लिया था, इसका जो हमने गेट की रखा है वो टी दिया है, गेट की, ठीक है। आप यहाँ पे मैं देता हूँ जीरो, ठीक है, और यहाँ पर भी मैं जीरो लिख देता हूँ, जीरो लिख देता हूँ। ओके दोस्तों, दोस्तों सबसे पहले मैं आप, मैं आपको ये प्रोजेक्ट रन करके दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये काम कैसे कर रहा है और ये जो कोड है वो कोड आपको कहाँ पे मिलेगा, ठीक है। video को लास्ट तक देखिए दोस्तों, मैं आपको ये रन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करने के लिए बोल रहा है, आप इसको एक्सेप्ट करके अगर एग्री करते हैं, देखिए एग्री करते हैं तो ये एक्सेप्ट जो है वो टोस्ट शो कर रहा है। दोस्तों अगर अभी मैं इसको बैक करता हूँ और दोबारा ओपन करता हूँ मैं इसको, ये देखिए मैं इसे दोबारा ओपन करता हूँ तो यहाँ पे देखिए कोई भी शो नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं दोबारा ओपन किया, अभी यहाँ पे कोई भी शो नहीं कर रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इसका जो डाटा है इसको मैं क्लीन कर दूंगा। इसका क्लिक करके रखिए और यहाँ पे ऐप इन्फो में चले जाइए और यहाँ पे मैं इसका जो डाटा है इसको मैं क्या करूँगा, क्लियर कर दूंगा, ठीक है। मैंने क्लियर कर दिया है दोस्तों। अभी हम इसको बैक कर देंगे।
दोस्तों अभी हम उस ऐप को दोबारा ओपन करेंगे। ये रहा वो ऐप, इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये शो कर रहा है। हम इसको कैंसिल कर देंगे तो देखिए ये शो कर रहा है। आपको ये अगर ये यहाँ पे एक्सेप्ट करके एग्री करेंगे तभी जाके ये काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, ठीक है, इसको मैं कैंसिल करता हूँ तो फिर भी ये नहीं हो रहा है। अगर मैं इसको एक्सेप्ट कर देता हूँ, एग्री करता हूँ तो यहाँ पे शो हो गया। अगर अभी मैं इसको बैक करता हूँ तो यहाँ पे देख लीजिए ये आ ही नहीं रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग समझेंगे ये ब्लॉक्स जो है ये काम कैसे कर रहा है। और दोस्तों ये जो कोड है मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अभी समझेंगे ये ब्लॉक्स काम कैसे कर रहा है। दोस्तों अगर अगर आपने मेरा ओल्ड वीडियोस नहीं देखा है, मैंने बताया है ये जो ब्लॉक्स है ये काम कैसे करता है, मैंने बताया है। अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए कौन सा ब्लॉक्स का क्या काम है, आप देखेंगे तो आपको समझने में आसान होगा। तो यहाँ पे देखिए इसका मतलब क्या है, यहाँ पे दोनों है, यहाँ पे सेम है, लेकिन दोनों का काम एक ही है, ठीक है। आ, मैं आपको थोड़ा सा सिंपल करके समझा देता हूँ। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो मेरे चैनल में वीडियो है इसका विषय में, आप वीडियो देख, देख लीजिए, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। आ, तो दोस्तों मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझा देता हूँ ये काम कैसे कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आ, आपके पास अगर आपके पास पाँच रुपया है, ठीक है, पाँच रुपया है तो आप उस पाँच रुपये से क्या करेंगे? आइसक्रीम खरीदेंगे। अगर आपके पास पाँच रुपया नहीं है तो क्या करेंगे, ठीक है। तो इस काम में ये इस्तेमाल होता है। अगर आपके पास पाँच रुपया है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सिर्फ एक है तो क्या करेंगे, और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, अगर आपके पास पाँच रुपया है तो आप क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे, यहाँ पे दोनों दिया है, दिया गया है। तो, तो दोस्तों ये है शेयर्ड परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे जो है हम लोग डाटा को सेव करके रखते हैं और ये इक्वल है, बराबर। इसमें जो है अगर इसमें वो रहेगा तो क्या होगा, ठीक है। तो हमने इसे यहाँ पे सेट कर दिया है। अगर इसमें कोई भी डाटा से इसके साथ समान समान होता है तो क्या होगा, ठीक है। तो क्या होगा, हमारा डाटा ये शो करेगा, ठीक है। अगर इसके साथ इसमें कोई इसके साथ ये जो है ये समान समान होता है तो ये हमारा डाटा शो करेगा, ये हमारा dialog शो करेगा। और यहाँ पे चेक बॉक्स, मैंने चेक बॉक्स का कोड दे के रखा है, ये कोड आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से कॉपी कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। तो ये कोड आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे डी डब्ल्यू जो लिखा हुआ है ये dialog का है, dialog का, dialog कंपोनेंट का नाम है डी डब्ल्यू। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे डी डब्ल्यू लिखा हुआ है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है आपको इसके अंदर उसी को ही ऐड करना पड़ेगा। और जो भी activity है, आप मेरा मेरा MainActivity है, अगर आपका होम activity है या फिर आ, जो भी activity है आप वहाँ उसका नाम आप यहाँ पे दे दीजिए। ये आप कहाँ पे मिलेगा आपको, ये आपको ये यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा मेन एक्टिविटी जावा, ठीक है। तो दोस्तों हो गया है ये कोड, आपको यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए if else, आप यहाँ पे देख लीजिए, वीडियो में देख लीजिए, ये कोड आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है ये else if है, if then का इस्तेमाल किया गया है। आप यहाँ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, आपको आसान रहेगा। यहाँ पे देखिए आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये यहाँ पे लगेगा और ये यहाँ पे लगेगा, ठीक है। और इसका ऊपर क्लिक कीजिए, ऑपरेटर का ऊपर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको जो बुलियन है इसको आप यहाँ पे सेट कर दीजिए। सेट करने के बाद ये जो कोड है इसको आप कट कर लीजिए यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। इसको कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद कैंसिल करके आप यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए तो हो जाएगा। ये देखिए ये आपका बन गया है, ठीक है। इसे मैं सेट कर देता हूँ। ये देखिए ये बन गया आपका। इस तरह का भी आप बना सकते हैं दोस्तों, इस तरह का। तो इसे मैं बैक कर दूंगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पर भी else लिखा हुआ है, ये देखिए if if, तो आप इसका भी इस्तेमाल करके बना सकते हैं या फिर आप इसका भी इस्तेमाल करके बना सकते हैं, ठीक है। तो इसे हम यहाँ पे सेट कर देंगे और इसे हम कट कर देंगे। ओके दोस्तों, यहाँ पे देखिए अगर आप I agree करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं तो क्या होगा, अगर आ, ये देखिए ये जो चेक बॉक्स चेक है तो ये शेयर परफॉर्मेंस में ये की हमने यहाँ पे ऐड किया है, यहाँ पे ये वैल्यू सेट कर देगा। यहाँ पे हमने ये वैल्यू ऐड करके रखा है, एक्स एक्स नाम से हमने यहाँ पे वैल्यू ऐड करके रखा है। यहाँ पे देखिए वैल्यू ऐड करके रखा है और यहाँ पे टोस्ट शो करेगा एक्सेप्ट। अगर आपने चेक बॉक्स को एक्सेप्ट नहीं किया है तो क्या होगा, not accept show करेगा, ठीक है। अगर आप कैंसिल करते हैं तो ये फिनिश activity शो हो जाएगा और ये dialog शो करेगा। ओके दोस्तों, अगर आप एक्सेप्ट करते हैं, यहाँ पे I agree करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ये वैल्यू ऐड हो जाता है, इसमें सेट डाटा सेट हो जाता है, ठीक है। अगर आप दोबारा ऐप को ओपन करेंगे, दोबारा अगर आप ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, इफ़ अगर इसमें डाटा इसके साथ अगर इक्वल नहीं होगा तो ये काम नहीं करेगा। ये तभी काम करेगा इसमें ये खाली है और ये खाली है, ठीक है। ये ये दोनों इसमें भी खाली है और ये भी खाली है तो ये काम करेगा। अगर इसमें डाटा अगर आप एक्सेप्ट करते हैं तो ये जो मैंने वैल्यू है ये इसमें सेट हो, हो जाता है, तो ये भर जाता है और ये खाली होता है तो ये काम नहीं करेगा। ओके तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया, आपको शायद समझ में आ गया होगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारे ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो आप दोबारा देख लीजिए। और दोस्तों sketchware के अंदर, sketchware का जो ऐप है उसके अंदर बहुत सारे ब्लॉक्स है और कंपोनेंट भी है। अगर वो सभी के बारे में अगर आपको कोई भी पता नहीं है, नॉलेज नहीं है, आइडिया नहीं है, तो उस सभी का विषय में वीडियो मेरा चैनल में पहले से ही है, प्लेलिस्ट में आप चेक कीजिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएगा। ब्लॉक्स के बारे में, कंपोनेंट के बारे में अलग-अलग वीडियोस बना हुआ है, आप देख करके सीख सकते हैं। उसके बाद जाके आपको ये वीडियो समझ में आएगा अगर आप नया हैं तो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपना दोस्त लोग, फ्रेंड लोग सभी के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय।